हुआ भाई कहां गायब दो तीन वीडियो बना लिया और हो गया अल्लो एन वश्का दोस्तों मेरा नाम है विनाश्वा मैं आप सभी कस्वागत करतों मेरिस यूट्यूब चैनल पर तो काफी समय से मैं अपलोड नहीं कर रहा हूं इसके पीछे बहाना तुम्हें क्या ही दे सकता हो बट आज कल मौन्सून चला है तो बाहर जाने का मन भी नहीं करता है रोज बारिश और आप डे भी नहीं रहता है कोई फ्रेंड भी नहीं होता है साथ तो आज संडे है आज ट हम पहुंच चुके हैं सरहन और यह हमारी कहानी के दूसरे किर्डार यूडी भाई सो मंदिर यहां पीछे तो अब चलते हैं मंदिर तो यहां मेरे पीछे कुछ दुकाने अगर आप परशाद ले जाना चाहे चड़ाने के लिए तो आप यहां से ले सकते हैं कर दो आप अब चलते हैं तो हम पहुंच चुके हैं सराहन मंदिर के अंदर तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पीछे यहां पर लॉकर्स है तो अगर आप यहां विजिट करते हैं तो अपना फोन वगर आप सब यहां पर रख सकते हैं तो अब बड़ी इंटरस्टिंग सी घुपाई यहां आगे मैं आपको दिखाता हूँ तो यहां मेरे पीछे आप जो यह देख रही है गुफा है इसका इस्तेमाल काफी इंशन टाइम में किया जाता था इसका इस्तेमाल बेसिकली पुजारी वगयरा करते थे और किस्ते ही एक गुफा है आप नीचे जाके एक रामी करके गाओं है रावी गाओं में मिलती है आप यह होवन वाला वह एलिया है यहां पर सारा हवन वजयारा होता है तो यहां आप मेरे पिछे देख सकते हैं यहां का पुराना मंदीर है और राइट साइड वाला इसका कंस्रक्शन लगवग 1927 में शुरू हुआ था गाओं अंकल ने हमें बताया कि पुराने मंदीर से नए मंदीर को मूर्ती 1962 में शिफ्ट की जा चुकी है तो यहां से उपर को इस गेट से उपर को कैमरा अलाओ नहीं है तो मैं आपको मंदीर का ऐसी ओवर विव बता देता हूं वह जो आप नहा मंदीर देख रहे है वह बेसिकली तीन फ्लोर्स का है ग्राउंड फ्लोर फ्रस्ट फ्लोर एंड सेकिंड फ्लोर ग्राउंड फ्लोर और फ्रस्ट फ्लोर में रगुनाज जी और नर्सी जी की प्रतिमा स्थापनित है सबसे टॉप में भीमा काली जी की प्र प्रोता मंधिरा ए想ацию में kennen कर दो सिरी है झाल खakap भज कोईग If बाईब चाह이다 क्यों प्रोच सयोँ बाईब गल दोफ। तो तो मैं आपको स्राहन गाउं की थोड़ी हिस्ट्री बता लेता हूँ किसी टाइम पर ये गाउं बुशेहर रियासत की राजधानी रह चुका है बुशेहर रियासत की स्थापना प्रद्युमने की थी जो कि श्री किशन के बेटे थे उन्होंने यहाँ पे रहने वाले एक राक्षास बानासूर को मारा था और उसको मार के उसकी बेटी से शादी कर लिती जो कि ती माँ भीमा काली जिसका मंदिर आपर पीछे देख सकते है तो बानासूर को मार के प्रद्युमने बुशेहर रियासत की स्थापना की और उसकी राजधानी कामरू रखी तो हम जा रहे थे हवा महल की और और यहां पे फॉर्चुनेटली यहां स्रहन का जो हली पैड़ है इसका गेट खुला था तो हम यहां अंदर आगे यूज्वली यह बंदी रहता है मगर आज खुला था पिछे आप देख सकते कुछ सीटियां बज रही है वहां शायद कुछ खाना खुना बन रहा है लोग पिकनिक मना रहे हैं मगर अच्छा है यार मज़ा आगया है तो हम पहुंच चुके यहां सरहन के हवा घर यह में जो सरहन बस्टाइंड है वहां से लग बग कुछ दो-तीन किलोमेटर दूर होगा मगर यहां आग वर्थ है मैं आपको दिखाता हूँ अंदर से मगर अंदर अच्छाओं से लग करते हाँ झालर अंदर से म nessती है पुम्ण से लोग्त मार शोग झालर आग सोहवा महल भी देख लिया तो अभी हम यहां पर थोड़ा स्नेक्स होगारा लेते एंजॉय करते है फ्रेंडशिप डे है आज वैसे आप सभी को मैं बोलना भूल गया हैपी फ्रेंडशिप डे और स्पेशली गुरविंदर मेरा भाई और ओशो हैश्टाइग मेजर मिसिंग तुम दौनों को भाई हो खासकर हैपी फ्रेंशिप डे वैसे फ्रेंशिप डे तो लड़कियों का होता है एपी ब्रदर्स दे लड़कों के भाई होता है और स्पेशल थैंक्यू यूडी भाई का जिनकी वज़े से ये ट्रिप पॉसिबल हो पाया अकेले तो बै आना नही तो अज पाया हूँ आज पर पहले अपनी जा आए आज आज पायक पर बहुत टाइम बाद आए हूँ तो काफी अच्छा इलाका है यहां का लोग काफी अच्छ लोगा असे बात नहीं है और अज का अच्छा था बल्कि और जैसे अब हम हावा बहें बेठे हैं तो यहां अच्छी हवा भी चल रही है साथ में खाने के लिए भी लिए हैं तो फिर सोने पर स्वागा थोड़ा सा रही है तो काफी अच्छा लग रहा है तो ओवरॉल एक्स्पिरेंस हम दौनों के ही काफी अच्छा रहा तो मिलते हैं बेठ पूजा के माल तो मुझे पूरी उमीद अच्छी नट विद दौनों के लिए प्रिम्स बाइ